यू गाइस स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल्स टीवित अमन कुल में तो आज के इस वीडियो में हम क्लास नाइन का आपका जो चैप्टर नंबर टू है अगर आपने वो नहीं देखा तो वो भी देख सकते हैं चैप्टर नंबर टू साउंड ऑफ म्यूजिक में दो पार्ट है एक एवलन ग्लानी का और एक बिस्मिल्ला खान का और इनके राइटर है डैवोरा कॉली और आप मुझे कमेंट सेक्षिमें जल्दी से साउंड ऑफ म् दो के राइटर का नाम कमेंट सेशन में जिसे आपको भी लान होजाएं सबसे पहले हम पार्टवन को देखेंगे पार्टवन में एक मोस्ट वच आफ्टर मफ़ैशिशन इंट्रनाशनल इंटरनाशन лें इन्ट्शल में व वह बहुत जाधा फेमर्स मफ़शिशन मौल्टि प बात यह भी है कि she achieved the set in spite of her disability as she found to foundly deaf, यानि आप देखिए वो पच्छपन से ही disabled है, disabled है, वो सुन नहीं सकते हैं, वो deep हैं, बहरी हैं वो और वो सारे ही instrument प्ले कर सकते हैं, सारे instrument को अगर वो play कर रही है, सुन नहीं पारी, वो कुछ तो कैसे play कर रही है, तो यह कैसे music को feel करा रहाता है, चाप्टर पर आपका यह है, sound of music, but she learned to listen with her body instead of the ears, अब वो गाने को, सुरो को वो अपनी body पर महसूस करती है, वो सुनती नहीं है, उसे body को feel करती है, जब आप भी lead लगाके काने सुनते हों, तो आपको भी body में sensation होती होगी, जो सारी sensation वो दूर होती होगी, तो अग्दम peace जैसा लगता है, वैसी वो body से अपने काने को सुनती थी, she feels the sound through her body, Evelyn was 11 years old, जो Evelyn है, वो 11 साल की है, when it was discovered that she had a hearing problem, और तब ही उन्हें परसे चला था कि उन्हें hearing problem है, यानि मम बापा बोलते होंगे, ऐसे देख देख के, तो वो भी उनकी तरफ इशारा या बाप, क्योंकि बोल तो सकती हैं, बोल ले दी, बट सुन नहीं सकती, she wanted to pursue her career in music, बट her teacher discouraged, यानि उन्हें म्यूजिक में अपना career बनाना था भर उनकी टीचर ने उन्हें दी मोटिवेट कर दिया, it was Ron Forbes who recognized her potential and supported her, और जो थे वो Ron Forbes थे जिसने उन्हें इसका potential जितना उनकी strength देखी और उसे मतलब यह लड़की कर सकती है, तो बोलता है ना कुछ लाइफ में मोटिवेट है तो हमारी लाइफ में होते हैं, तो उन्होंने उसे मोटिवेट करा और सपोर्ट करा, He advised her not to listen through our ears but try to sense it in some other way, उन्होंने एडवाइस ही की कानों से मत सुनो, उसे क्योंकि सुननी सकती हो, वो ऐसे दूसरे सेंस में सुनो, This proved to be the turning point और यही Evelyn Kate life का turning point था, she learned to open her body and mind to the sounds and vibration यहनी अपनी बोड़ी को उसने sound feel करना, vibrations feel करना सीखा, After that she never looked back, और उसके बाद उसने पीछे कमड़के कर भी नहीं देखा, उसने master कर ली vibration of sound on a body, यहनी इस कला में master हो गई कि अपनी body से कैसे vibration, sound, music को feel करते हैं, She joined the prestigious royal academy of music, उसने royal academy of music जोइन करा, और पूरी मतलब उस academy की history में सबसे जादा mark score करे, उसने बहुत जादा hard work करा, stood against all odds and got right to the top, और सबके सामने वो खड़ी कतरी, In 1991, she was presented the royal philforminic society's prestigious soloist of the year award, और उसने soloist, यानी जो single singer होता है, उसको award भी मिला, Apart from the regular concert, Evelyn gave free concert in hospital, अब regular concert सो वो करती ही है, पर वो free concerts, hospital में भी, jail यानी prison में भी, and young magician को भी वो inspire करती है, She became a source of inspiration for the deep and other handicapped children, यानी वो एक source of inspiration बन गई, यानी कुछ अगर जो disabled या specially able child होते हैं, वो सोचते हैं कि अगर किसी के eyes ने तो वो कुछ करने सकते हैं, अगर आपने भी movie आई एक शीकान, उसमें उसके eyes ने, बट वो इतना कुछ अचीव करता है अपनी life में, और यह real life पे बेस्ट होते हैं सारे, तो handicapped children, जो सोचते हैं क वो कुछ नहीं कर सकते हैं, वो depend हो गए हैं लोगों पे तो ऐसा कुछ नहीं होता, सब कर सकते हैं, she inspired them and made them believe that if Evelyn could do, so could they, यानी अगर मैं कर सकती हूँ, तो तुम आप सब भी कर सकते हो, तो यह part one of the chapter था, I hope आपको समझ आए होगा, अब हम part two समझते हैं, बिस्मिल्ला कान, तो chapter जो है वो, through the light, the origin of shanai and the life of all time great shanai waadak, यानी chapter स्टाट होता है shanai से, यानी और shanai का origin क्या है, shanai कहां से आई, और shanai waadak कहां से है, यानी बिस्मिल्ला खान, इनके बारे में, the winner of भारत रतना, यानी भारत नेतन का award मिला है, highest civilian award मिला है इंडिया का, और किसके अपना music का dedication और इंडिया के प्यार के लिए, पुंगी, अब हम देखते हैं सबसे पहले, shanai कैसे बनी, तो पुंगी नाम को एक instrument था, जो कि Emperor Aurangzeb ने बैन कर रखा था, मतलब यह कोई भी नहीं बजाएगा, because of its chill and unpleasant sound, क्योंकि इसमें बहुत पिकार सी हवाज है, अगर वो इसमें मुजिकल इंस्ट्रिमेंट, तो उसे सब कहते थे कि यह तो बहुत दो शूर मचाती है, मुजिकल इंस्ट्रिमेंट कैसे हो सकता है, बट फिर यह मॉडिफाइड करी गई, यानि इसे ठीक करा गया, पर्फेक्ट करा गया, एक बार बार के दौरा, जो कि एक प्रोफ शाँ चैंबर बाइनाई, यानि शाँ यानि किंग के चैंबर में वो बजाई गई, किसके दौरा एक नाई, यानि बार बर के दौरा, तो उसका नाम रगया, शेहनाई, तो यह शेहनाई ऐसे नाम ओरिजन हुआ था, ट्रडिशनली इट वस पेज इन दे टेंपल, और अव मतलब उसकी जो आवाज है, स्वर हैं, वो एकदम लगता था कि हाँ, पवित रहे हैं, और पीशियस माना जाता था, इट वस ट्रेट एज अन इंकंप्लेट मिजगल इंस्ट्रुमेंट, नॉट कैपेवल ऑफ क्रेटिंग इंडिपेड़न बेशिच, बट बिसमिल्ला कान इस मित को भी जूट को भी यह जो लोग इसे सच मानते थे इसको भी तोड़ दिया, बिसमिल्ला कान बनारस से ब्लॉंग कहते हैं, वाज जिसे हम आज के समये पे वारणासी कहते हैं, घराने से ब्लॉंग करते हैं, वो 1916 में डुम राओं, बिहार में एक जगे हैं, वहां पे पैदा हुए थे, from five years of age, he used to visit the Biharji temple, और पांस साल के उमर से वो भी जाते थे और बोचपुरी में चेता एक टाइप का होता है, उसे गाते थे, for his melodious singing, as a child, he used to earn a big laddoo from a local बोचपुरी के, यानि उनकी इतनी प्यारी आवास थी, तो उन्हें मतलब वो गाना गाते थे तो उन्हें चोटे बच्चों का कुछ गाते तो कुछ पैसे वासे देते न, तो उन्हें एक laddoo मिलता था, वांप के भोचपुरी किंग से, और शेह साल की उमर में वो बनारस, यानि वायरना से शिफ्ट हो है, they are under the guidance and training of his maternal uncle, अब उनकी मामा की maternal अंकल मामा को कहते है, मामा ने उन्हें ट्रेनिंग थी, जिनका नाम था, अली वक्ष, he started picking up the finger, means finger nuisance of Chennai, और फिर वो बचाने लगे, he used to spend most of the time practicing on the bank of river Ganga, यानि वो अपना जातर टाइम अपना गंगा की रंगा नदी के पास practice करते हुए बिदाजी थे, the theme of his music was deeply affected by the sound of flowing water of the Ganga, यानि जो Ganga की बहने का जो आवाज है, उससे ज़्यादा प्यारी आवाज उनकी शेहनाई बजाने की थी, he got the best performer award all India music conference in Allahabad, Allahabad 1930 में उन्हें best all India music conference का अवाड मिला था, 2001 में उन्होंने तीन अवाड पदमभूशन, पदमश्री, पदमभूशन, तीनों मिले उन्हें, he was invited to play shanai from the ramparts of Redford in 1947, और 1947 में जब आपका हमार देश अजाद वाजाता था था था, थो उन्होंने रंपार्ट में भी shanai बजाय थी, becoming the first to greet the independent India, यानि और वो पहले इंसान बने थे, जुन्होंने independent यानि अजाद भारत में बजाया था, we won many international awards, और उन्हें बहुत था इंटरनेशन अवाड्स भी जीते हैं, he became the first India to perform at Linnical Central Hall, USA An auditorium in Tehran was named after Tahar Mosi के उस्ताद Ms. Benla Khan, यानि लंडन में भी, USA में भी वो सबसे पहले इंडियान थे जुनोंने परफॉर्म करा था, और उन्हें एक तेहलान नामक auditorium में गीत अपना चेहनाई बजाये थी, तो उनका ना उस auditorium का नाम तेहार मौस के उस्ताद बिस्मिल्ला खान रखा गया, बिस्मिल्ला जो थे वो बहुत जाए फॉन थे बनारे से और ढुमराओ से, जहां से हम पैदा होते हैं या जहां में पाला जाता है तो बहुत पसंद होती है, यह बना कर दिया था, यहां पैदा होते हैं वहां से दूर ना जाते हैं बहुत पसंद था, गंगा उन्हें बहुत पसंद थी, यह वेंचर इंटू दे फिल्म वर्ड ऑल्सों यह कंट्रिबूटेड ही इस म्यूजिक इन टू मूवी में उनका कंपोजिशन में यह दिल का खिलोना है और दूसरा गून जुटी शनाई वहां से चार्टबस्टर बट यह कुट नॉट एससेट इंसल विदा आर्टिशल आप दूसरा बट फिल्म वर्ड फोरिम म्यूजिक वाजिसुल और उनके जो म्यूजिक है वो उनकी आत्मा है उनकी लाइफ है तो यह हमने दूनों चाप्टर पढ़ लिए दूनों पार्ट पढ़ लिए चाप्टर नंबर टो की और चाप्टर नंबर वन भी हमारे चैनल अब कम्प्रीट है आपने अभी तक देखाने हो तो देख सकते हैं और चानल को पी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जरू करें विडिए चला के तो इसे लाइक करिया और दोस्तों साथ शेर जरू करें थैंक्स वाटिन वे बेगाईस